लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें करें लेटेस्ट अल्ट्रा चैनल्स करें झाल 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 येलो यह लो कोई है कहिए एक बंबे की तिगर दीजिए थर्स क्लास की सारी मैडम यह जनता है थर्ड क्लास ठीक है थर्ड क्लास ही सही प्लीज जल्दी कीजिए तो घर से जल्दी निकला कीजिए ना प्लीज यह जी आपकी सिर्केट और उसके पैसे ब्यादी सिर्केट में साब आपने पैसे तो लेते जाएए कर's लेते जाएएएएएएंग थर्ड कार से यह जी बड़ राएएएएएएएएपका काने अटब जिए यह कि गे सिर्केट में शाप यह आपको पर शाब मास्टर शाब ने दिया कि यहां मेरी ट्रेन में सो गई दूसरी तेन की तो बज़े की है सुवा छे पांच छे बज़े उसे परे कोई गारी नहीं है ट्रेन तो बहुती है लेकिन यह कोई नहीं रुपती इस वक्तु सिर्फ साड़े गैरा बजे है पूरी रात बाकी है तहां गुजारें स्टेशन मास्टर अगर आपको इत्राज नहीं तो रात यहीं गुजार दू आपके कमरे में इस सरकारी रफ्तर आपका रात पर यहां रहना वसूल के खिलाफ और फिर लोग क्या कहें लेकिन छोड़ा सा वेटिंग रूम है अगर आपको अधार सकते हैं के अलाए में मैं आपके लिए के से रह सकती हूं स्टेशन अर्श मास्टर मैं सेग्स चाह सकती हूं ऑलिए था लिए त्था सब आप फीच्पर नो आपके अपने सबस्क्तिख भें क्या इस अटैची में इस में इस में जी हाँ पांचे लाग के हैं मगर चोरी के नहीं अपने इतनी रात गए इतनी बड़ी पुंजी लेके अखेली आप कहां से आ रहे हैं यह सब मैं बात में बताओंगी पहले यह अटैची रख लीजिए मेरी आमानत समझ कर मगर आप एक अजनभी पर इतना भरुसा कैसे कर सकती हैं दिल जिस पर भरुसा कर ले वो अजनभी नहीं रहता लीजिए कि अब मैं सारी रात प्लैटफॉर्म पर भी गुजार सकती हूं इतनी सर्दी ने खुले ब्लैटफॉर्म पर एकाम हो सकता है क्या बेल बेल यार की पीछे मेरा कॉर्टर है इंदिनों मेरी बीव में के गई है मेरी डूटी स्टेशन पर है अगर आप चाहे तुमारा है सकती थैंक यू बरी मच्च मैं आपका इसान का भी नहीं पूलोंग क्या अगर आपको पसंद आया यानि कैसे बाते कर रहे है मैं तो कभी सोच में नहीं सकती थी किarna हो सकता है रश्मी चाहिए चित्रकार कगी और अच्छा बढ़ाएं रखमारा इपेंटिंग के थैंठा नाम है अगर वह यह होती हुटि मज़रा वेली होती मगर आपने तो उने में के पिजवा रखा है मैंने? अगर मेरा बस चलता तो इस पेंटिंग के जगा उसे फ्रेम में चकर के रखता लेकिन वैसी कुछ हो है जिसे सिर्फ महसूस तो किया जा सकता है लेकिन चकरा नहीं जा सकता तो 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 तेंक्यू कि अपने सिर्फ को प्यार से खूब मिला है मेरे लिए तो दूनों एक जैसी है यह और बात है कि सिगरेट खुछ जलता है और प्यार किसी और को जलता है यह बताई यह सिगरेट आप शॉक से पीती है यह आदत पहले शॉक था लिकिन अबादत बढ़ गई है और आदत नशांत जब यह अपर मैसूस करता हूं चला लिता हूं चलिए मेरे नम सोनिया है चलिए सोनिया जी आपको सोनिया कमरा देखा जाए प्लीज कर दो कि यह यह आज का कमरा आप और आप यह जलता है स्केशन मास्टर आपने मुझे सिगर्ट पीते हुए देखकर समझा हूं कि मैं बड़ी आजाद ख्याल और मॉडन लड़की हूं और हो सकता है कि आपने देली दिल में मुझे आवारा भी समझा हूं नहीं तो ऐसा तो नहीं समझा यकिन कीजिए मैं शुरू से बड़ी बदकिस्मत हूं बदकिस्मत जी डैडी बच्मन में गुजर गय थे रही मां तो वो मुझे नानी के पास छोड़कर एक रही साथ में के साथ चली गय लेकिन बात में पता चला कि वो आद्मी शादी शुदा था और उसने मेरी मां को अपनी पत्नी नहीं दाश्ता बना कर अपने घर में रख लिया था पंद्रा साल गुजर गए पिछले अक्ते अचानक मुझे मां का खत मिला उसने मुझे अपने पास गुलाया था जब मैं बहाँ पहुची तो उस रही साथमी को आखरी सासे लेते हुए पाया लेकिन मेरी मां को उसकी मात से ज्यादा आने वाले तुफान का डर था उन्होंने वो सब भीरे जवारात जो उनके कब्से में थे मेरे हवाले कर दिये और मुझसे कहा कि मैं उन्हें लेकर फोरन बंबई चली जाओं जब मैं बहाँ से निकली तो मेरी मां के सौतेले बेटे को इस बात का पता चल गया और वो अपने एक दोस के साथ मेरा पीछा करने लगा बड़ी मुश्कित से में लोगों से बच पचा कर यहां तो पहुंची है अब कौन जाने आगे किस वक में क्या क्या लिका है अब तक तो दुख-दर्द के सिवा और जिद्दगी में कुछ नहीं पाया दुख-दर्द किसकी जिन्दगी में नहीं होते सौनिया जी कम से कम आपकी जिन्दगी में तो कोई दुख नहीं होगा रश्मी जैसे पत्नी के होते हुए दुख-दर तो आपके लिए बिल्कुल मेरी तर आज में भी होंगी मैं चलता हूं 35 डाउन का टाइम होगा सेशनमास्टर मैं आप से बात पूज सकती हूं पूछे आप रश्मी जी से बहुत प्यार करते हैं बहुत प्यार करता हूं एक बात और आप तोनों की लव मैरीज थी या अरीज़्ट लव करते हम लव पंप आध भप्जय के मैं पूर फिज़्ट भापन से करते ही चाते हूं प्रृट प्रूज आप प्रूज़ करते हूं या अरीष्ट? लव लव अरीष्ट लव अरीष्ट लव अरीष्ट लव अरीष्ट है मिस्टर तुनाई नहीं देता इतना चिला कर बोलने से तो बहरे भी सुन लेते हैं फिर अपने तो तो फिर साय क्यों नहीं देते साय कुमार ये गोली बोलिये तो राइड देतू ओ शाट अप अरीष्ट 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 क्या हुआ मिम साब मैं आपकी कुछ मदद परूँ नो थैंक्यू आजू अजू प्रीश मिम साब चाबी घुमाने से कुछ नहीं होगा विल यू मांद आर विजनेस वापरीश मिम साब आपका मीटर बतारा कि इस परपटिया में पैट्रोल नहीं है मैं दाकू आ सकते फिर मैं तो आप यहां से जाएंगे या नहीं कमाल है अजीव जमाना आगया मैं तो यह सोचा था कि अपनी प्रपटिया के साथ इस प्रपटिया को बांद के ले जाओंगा लेकिन मुझे क्या मालूम की भलाई का बदला आप बुराई होता जा रहा हूं में साथ सुनिये कितने पुकारा जी मैंने आपने मुझे कुछ का जी हां वेरी गोड बोलिये आप मुझे पेट्रोल पंप तक पहुंचा देंगे अपकोर्स अपकोर्स नहीं एक काम और हो सकता आपना पेट्रोल इस खूबसूरत गाडी में डाल देता हूं और आप मुझे और मेरी फट्पटिया को लिफ दे दीजेगा जी सोच लीजिए दोनों बाते करते मंजिल तक भी पहुंच जाएंगे और साथ भी रहेगा मुझे मंजूर है लुप लवजल, यहीं डाएंगे इस मिडाड़ पेट्रो बेट्रो डाल दी मेंसणा आप जुझे डलने खुझे लीज़, अजुझेCात्कामाजी जी जीमा जीमाजश बेटी मेंसणा झाल बेटे ॡ़ निंजर यह बेंजा बेट्रोल ले गए और मुझे अकेला छोड़ गई दिसे चीटिंग आप आप अप उच्वाशा अपटिया चटग में तो खड़ी करती तो एक अले और रख फटिया पिछे दो पहजा आके अप लाप निप आठाट चाहा पर अप तो निप्टाइब करते हैं अपिडिनों आप मिंटा से कंटा में पगड़ते हैं आप आप खर रहुड़ में कि यह क्या बत्तमीज है यह कोई तरीका है अवर्टे करने का अबले बले निकुडी है तेरा जिवाब ने रे क्या बक्ता है अबक्ता निक तो अब तरी मज किती ते वनु तो खारे एक पाख खड़ी हुई एक गल्चंगी नहीं किती तुम से मतलब तुम कौन होते हो दखल देने वाले स्टूपिड और सो और सो अन्सों अपाई के तुमेटो मार्नी है और सौर अबदी यह तो कुडी ना होंदी ते मैं तेरी ओचादी यार चाल जानते हो कुडी है कार्या अराम नाल कार्या कर्दा कर्दा कि अ कि अबदी यह तो से लिफ जरूर देती जेगा नहीं थो बैचारे को पैदल चलना पड़ेगा अलाम नाजी चलो पाईशाओ तुडी नूपिटका से तक गड़ी स्टार्ट करो कि बचमाश कि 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 इस अधर माहा सु मेरी कोटे में रूप तेरी कोटे में रूप तेरी सच रही आ ही माझ अरे भाणजे ये चोकरियों की तरह छुप छुप के क्या देखता है अब दीखना जो दीखना है ए घूलम मुदिनल को खंज害 means भांजी तुम तो लड्डियों के बीच आएसे जच रहा हो जैसे गोपियों के बीच किसन हमें तो मज़ा आ गया हाह मामा तुमें तो मज़ा गया लेकिन अपनी कमर का तो कमरा हो गया अरे भांजी कमर का कमरा तो होता सादी के बाद, जैसा मेरा यह कहा? नहीं कुछ नहीं, मज़ा आगया चलो लड़कियो, तुम लग संगीट चुरू करें मैं भी चाय का बंद बज़ करें हाँ, चाय? कहाँ, माशा है लड़कियों कि मैं फिल में आने का जुर्माना तो जाएगा जाला जुर्माना जी हाँ कोई प्यारा-प्यारा मदर मदर गाला गाला मुझे न आता है लोला को अधा है यह सब आपत की पुणिया है गाला सुने मगाड तुन्हे यहां से जाने मुहीं न है हाँ करेक्ट नॉपी आता है अपाशले कर दी तुमने तुमने तुरी शांता यूही देर हो गई कोई बात नहीं रश्मी ये मेरे भाहिया है रोहिद हेलो जी हेलो करता है अब आप टुकुर टुकुर देख एड़ेंगे यह गाना भी तुमनेंगे देखिए मुझे गाना माना नहीं आता है अगर आप जद करती है तो एक कारी सोनादेता हूँ कर दूछिये कहानी नहीं ही अगीकत है जो एक स्वाहनी सुबा मेरे साथ यह कि हसीना से यूं मुलका हो गई एक अजन भी हसीना से यूं मुलका हो गई फिर क्या हुआ ये न पूछो कुछ सिदा हो गई हसीना से यूं मुलका हो गई वो अचानक आ गई यू नजर के सामने जैसे निकल आया खटा से चां चेहरे पे जुल पे बिखरी हुई थी दिन में रात हो गई एक अजन भी हसीना से यूं मुलका हो गई जाने मन जाने जिगर होता मैं शायर भगर कहता घजल तेरी अधाओं पर जाने मन जाने जिगर होता मैं शायर भगर कहता घजल तेरी अधाओं पर मैंने ये कहा तो मुझे से ख़गाओं जाने हयात हो गई एक अजन भी हसीना से तुम लाधा हो गई कर दो आप पता जूँ बदादा आप पता जुँ वह यहीं पता जूँ यह यहीं पता जूँ यहीं को आप जूँ नगा तुम नोग इक दायरे में ख़ड़े हो जो इसके कंदे पर रुमाल रख तू बस समचा खूब सूरत बात ये, चार पल का साथ ये, साधी उमद मुझे को रहेगा या खूब सूरत बात ये, चार पल का साथ ये, साधी उमर मुझे को रहेगा या मैं अके लाथा मगर बन गई वो हम सफर, वो मेरे साथ हो गई कि कजन दी हसे ना से जुम लाका हो गई कि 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 ये ये, साधी ना गई करें है कर दो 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 कर क्या सोच रहा हूं लड़की की जिंदगी कितनी अजीव होती है माबा पाल पोसके बढ़ा करते हैं और एक दिन अपने हाथों से अपनी लाडली को एक अजनेभी के हाथ उसे जिंदगी बढ़ के लिए लेकिन इसमें दुखी होने की क्या बात है जब आपने अपनों से बिच्वरते हैं तो दिल भरी आता है क्या आपको अपनी सहीली के बिच्वने का दुख नहीं बिल्कुल नहीं बदकी मुझे तो खुशी है कि आप से शांता एक नहीं जिंदगी शुरू कर रही है मकर नए बंदन पुराने रिष्टों को तो नहीं देते हैं वो तो ठीक है मगर नई चीज पाकर इंसान खुश होता है दुखी तो नहीं होता खेर छोड़िये आप यहां कब तक हैं कुछ दिन आरूं और फिर कब आएंगे पहली बाद जब आया था शांता की बड़ी बहन आपकी शादी में आएंगे आपकी शादी में मेरी तब तो आप आ चुकी यहां तो शादी की लखीर ही नहीं है नहीं है नहीं है जरा देखे देखे आ हाहा कि अगर आप कि जीजा जी आप इस वक्त कहां से आ रहे हैं आ नहीं जा रहा था शांता के घर तुम्हें लाने के लिए इन से मिलिए यह मिस्टर रोहिद शांता की कजिए और यह मिस्टर मोती मेरी जीजा जी आप से मिलकर बड़ी खुशी हाड़ी डूं कर दो मैंने घर चुड़ए जा रहत है मुझा बड़ा जरह जा रहत है ऑर रश्मी बाई बाई और थैंक यू बाई जाए जब बनागात हों अरश्मी आप मेरी गुट मारें मचली फसा रहे हैं कोई फसी चीनाई यहां के मचली बड़ी चालाक हैं यहां की मचली अपने और पराय को अच्छी तरह जानती हैं इसलिए आजनभी लोगों के जाल में नहीं भस्ती लेकिन रश्मीजी खाली हाथ तो मैं भी नहीं लोटूगा मैं कुछ मदद करूँ ने की और पूछ पूछ तो आईए मेरी बोट पर ओके अब तो कांठा निकाली जी रोहित बाबू लगता है मचली फास चुकी है इंटर्व्यू दिया है इंटर्व्यू दिया है आप देजार तो क्या आप के स्टेशन मासर बनेंगे अर्जिक्या नौक्री इंटर्व्यू दिया है तरह वाली जमीन का क्या हुआ है लेकिन जमीन उसी दिन बेचुंगा जिस दिन लोग आगे लोग आगे हाँ अच्छा लोग आए है अपनी जंगलों के माइने के लिए ओके लिए बेटा नाश्ता तो कर लो नाश्ता करोंगा तो बहुत देर हो जाएगी पाब जलता हो लोग इंतार करें मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है एक अच्छा सा असिस्टन रख असिस्टन रख तो लो बाबजी लेकिन कोई भरोसे का अभी भी तो मिलना चाहिए अच्छा मैं चलता हूं मुझे देर हो रही है अगर शरीफ और जिमिदार आदमी है तो हम हजार रुपे तक दे सकते हैं हजार रुपे ड़ी मेरे नजर में एक आदमी है कौन है मैं आपस यहाद है मैंने आपसे क्या कहा याद है मेरी डड़ी आपकी सालरी कम करनी की बड़ी कोशिश करेंगे मगर आप बिल्कुल रादे मत होईगा बिल्कुल ने पढ़ मन कीजिए ओ सारी आई ये रश्मी ने तुम्हारी बड़ी तारीफ यहाव सी तुपर आसकते हो शुक्रि तुम्हें 500 रुपया महिना देंगे जी लेकर रश्मी ने तो हजार रुपय महिने की बात की थी हजार रुपय रश्मी का दिमाग खराब हो गया है आजकल कोई इतनी तंखा देता है वह जाड़ी इतनी जल्दी आपने अपनी बात पदल दी आपने तो कहा था अगर कोई तुम्हें दार आदमी मिल जाए तो आप एक हजार रुपय देंगे कहा तो था लेकिन लेकिन कुछ नहीं मैंने रोहत बाव से वादा किया है और आप मेरी बात रशनी पड़ेगी अच्छा बावाबा अच्छा हम तुम्हें एक हजार रुपया देंगे आई यू हैपी न बेरी हैपी थेंक यू गुट मॉर्निंग आप यहां इंटर्वी के लिए था इंटर्वी तुम्हें जानते हो यहां थोड़ा वहाद रश्मी के कहने पर मैरे मिस्टर रोहत को तुम्हरा असिस्टन रख लिया है जी ओ ओ ऐसी एक्ट वरी गुट यह यह तो बहुत खुश मैं जानता हूं रश्मी मेरी मदद के लिए तुम कभी किसी गरत आपनी को नहीं चुन सकती है शुक्रिया मैं आप लोगों के लिए चाय का इंतजाम करती हूं मेरे लिए दो कप राइट ड़्यू इस फांत मिस्टर रोहत मैं चाहता हूं काम शुरू करने से पहले आप तर लेकिन है तो इंसान नहीं समालोगा लेकिन बात और है मिस्टर है आपको चबीस घंटे जंगल की खतरनाज सिंदगी घुजा भी हो कि खत्रों से खेल लाइं तो जिंदगी है मोती बाबू और फिर मैं जंगलों से वाकित हूं मेरा बच्पन यहीं कुजरा है ओके विश्य जो आये जाए विश्य ओ बिजली ओ जुआ कि मैं साब आप बिश्य यह यह तुम्हारे नए साब रोहत बागू औ राट सी यह ही रहेंगे इन्हीं हां कोई तकलीफ नहीं होनी होनी चाहिए बिश्य के लुए आपको चिंता ना करें में साब बिश्य जी जी जान से आपके सेवा करेगी ठीक है तुम जाओ और रहने काल पिजाम कर लो अच्छा में इंसाम कहीं एरोहित सहाब आपको हमारी स्टेट कैसी लगी स्टेट तो कई बाद रेखे लेकिन आज इतनी खुबसूरत लगी तंगे कभी नहीं तो मुझी को देखते रहे हैं वह मैं वह दरहसल मैं वाकि आपके अहसान मन्द हूं कि आपने इकाम करना मंसूर कर लिया क्या किरें आप यह तो आपका इसान है मुझ पर नहीं रोहित बाबु तच पूछिए तो आपको यह काम दिलाकर मैंने अपने आप एहसान किया है क्या मतलब शायद आप नहीं जानते कि खत्रा है जो एस्टेट की पीछे भी मंद आ रहा है और मेरे पीछे भी खत्रा जी मोती बाबु यानि कि आपकी जीजाजी जबसे दीदी की डेथ हुए है तबसे डैडी ने इस्टेट का तारा का मोती बाबु पर छोड़ दिया है अगर ये बात है तुम आपको यकीन दिलाता हूं आपके लिए मुझे जान भी देने पड़ी है तो पीछे नहीं आठोगा पादल ये सब क्या है मजदूरों को पगार देने के लिए हर महीने 50,000 रुपे निकाले गए लेकिन उनको सिर्फ 25,000 रुपे दे गए बाकी को रुपया का है शरकार अभी आप नहीं है आईश्टा आईश्टा शब पतागा कि अब इसकी जेव में आज़ा है बारी जेव में ने शरकार सच सच बताओ ने तो अभी इसी वक्त मत पुलिस के हवाले कप तो शरकार मैं तो नोकर हूं इसमेरा क्या हो रहा है जोगे अगाउन की सारी कितावें बहर क्यों रखी हैं यह अगाउंस टेक कर रहा था लाखों का हेर फेर फेर हेर पर वह वह दो यूमीट मज़ूरों की तंकाज आदा लिखी गई है और वाकम कम दी गई हो तुम कान होते हुए सब जानने आए हैं मैं मैं स्टेट का नौकर ह किसी चीज से नुकसान पहुचे उसे रोकना मेरा फर्ज है तुम सिरफ मेरे नौकर हो और तुम वही करोगे जो मैं चाहता हूं इसका मतलग आप सब कुछ जानते हैं जो कुछ बह रहा है आपके मर्जी से हो रहा है अपनी हद से आगे बढ़ने की कोशिश मत करो हद से रस्मी के पे रहन है है लंगर जाद रखो मेरे फाय Marxले के सामने रश्मी की मर्जी क्योंट चल अदर कि अगरत वैगए जीजा जी के बारे में अपने जो कुछ कहा था घलत तो नहीं था आपने बिल्कुछ सही कहा है आपके जी अजी काफी खतरनात मानूम होते हैं आप खबराये मत मैं उना आपके साथ इसी भरोसी के सहारे मैंने उनसे चक्रानी की हम्मत की है सरकार औरत का दिल एक बार किसी पर आ जाए तो उसे जी से जी कभी नहीं भूल से मेरे होते हुए रश्मी की जिन्दगी में दूसरा मरता कोई नहीं आसकता शरकार आप बोले तो शाले कभूतर की गर्दन मरोड़ों नहीं बादर नहीं यह कांटा इतनी आसानी से नहीं निकनने वाला रश्मी इस पर ज़ला जरूरत से साधा ही महतान है इसके लिए हमें को खास तर्कीप सोचने पड़ेगी काल तुम लोगां का तो है रहना हाँ शाप यह लो खोब धूमदान सजेशन होना चाहिए सब्सक्राइब कर दो कि अधरी कुंती रहेगी है इधर भी चंकेगी आती हूँ जल्दी आना बोलो यूल दगती नहों कित्ते ग्लास हो गए पीर दग तो याद है उसके बाद न आंग सोगे है हौ हां सोते ही रहो चाचा वंदा केक कहा चली अनारकली मैं चली पिया की गली वारिंग वरिंग स्रीक की डली तो फ़े ले लिजिए सरकार मैंने हाथ से बनाइ अच्छा थेंक्यू थेंक्षें आप लेकर कार दो घोड़ी है वो घोड़ी है एक गूड ले लिजिये रात में तारे नजर आएंगे आपने पूसरा कार अपने लीजिये ना किस अलिए कुछ नीं होता है , अब अब सब लो कह रहे हैं , अब सब लो क कह रहा है ? । लो किभर हैं er पर आखे है假 तरफ जाँ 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 आपका अपर शापाज शापाज बरॉजली एक लासाओ डालता आरे रहें अरे राश्मी क्या कर रहे हो दूना चाह लग रहा है आजिस वारा नशा चूटिया लाहे गिलास और लाँ देती हम बाबा इपने उतावले क्यों रहे है वहां सामने हो अब भंगली उतावला नहीं होगा तो क्या होगा मेरी चमक चलो क्यों काका आज ये बाशी कड़ी में उबाल करिया तो अबाल कैसे नहीं आएगा तो मेरी ज सत्तिरा बरस की सत्रा बरस की रिचो करिया पे हो बुठे का दिल खा गया सत्रा बरस की रिचो करिया पे बुठे का दिल खा गया बढ़ा सतिया आगया रामा रामा तेरी दुहाई बुला जवाना आगया बढ़ा सतिया आगया बढ़ा सतिया आगया पनिया भरन को पनघट पे जग जूंगत पेने खोला पनिया आहन मैं जी हूँ क्यासा उठास कर दोला पनिया भरन को पनघट पे जग जूंगत पे खोला पनिया आहन मैं भी हूँ क्यासा उठास कर गोला पानी के दो भूटी हिपी के वो मस्ती में आ गया बढ़ा सतिया आ गया बढ़ा सतिया आ गया शामो हो रामा कर दुहाई तुरा जमाना आ गया बढ़ा सतिया गया बढ़ा सतिया आ गया प्रेम डगर पे देखके तुझको हो गया मैं दिवाना साथ मुझे ले चल मुझे को भी प्रेम डगर है जाना प्रेम डगर पे देखके तुझको हो गया मैं दिवाना साथ मुझे ले चल मुझे को भी प्रेम डगर है जाना चार कड़म जो चल तो फूली सास पसीना आ गया बढ़ा सतिया आ गया बढ़ा सतिया आ गया साथ बरस में भुट्थे पर यू छूट के आही जावानी किसी जवान से मुझे लड़ा के देखले मेरी रानी साथ बरस में भुट्थे पर यू छूट के आही जावानी अरे किसी जवान से मुझे भिड़ा के देखले मेरी रानी बेची के घर अपना सोने का हार मुझे पहना गया बुट्था सठिया गया सद्रा बरस की छोकरिया पे बुट्थे का दिल आ गया बुट्था सठिया गया ओ रामा ओ रामा तेरी दुहाई पुरा जमान आ गया बुट्था सठिया गया बुट्था सठिया गया बुट्था लुट्था बुट्था प्रेजली बिजली तुम आओ गये बागु आदी राद के तु मेरे गमें क्या कर रही है इंफिजार तुम हारा बड़ी देर करती बागु बागु लोग ही तु सारे बदन में जुआला भड़ करें तुझा पाओ अपने तुन्हे शराब पी तैवार के दिन थोड़ी से पे कुछ भी नहीं समझते है ओ गार्ड या मर्सीपत है कहां ले जाए मुझे मैं नहीं चाहिए कैसे नहीं जाएगे तुम मैं नहीं जाओ अभी तुली पाग निकलता है पादल क्या बात शर्कार हाँ आप इतने गभराएं वे है तो है श्या मजगिया शर्कार है अंदर माले बड़ा जबरदस्ते शर्कार होश की बात कर बादल यह तेरी बिजली है अधी रात को बिजली यह कैसे आवी यहीं तुम से जाना चाहता हूं बहुत हो तुम मुझे बेवकुप बना रहे हो शारे गाउं में डाका डालने के लिए तुमें शिर्फ मेरा गर मिला तुम मु कुछ नहीं किया वादर जबान दो कमीने एक तो मेरी मंगेतर को उड़ा के लाया उपर से मुझे आंगे दिखाता है अच्छर ए किष्णों अरे तुम्हारे साथ क्या किया अरे चौदरी चाचा कि यह क्या बताएगी देखने ने किसालत में पढ़ी है बहुत मड़ी है इ कर दो दोगा इसकी दान देने का तुम्हें कोई हक नहीं इसका फैसरा कंसवेरे पंचास करेंगी आप तो ही तुम की जड़ी तो फैसला हो जागा तरो यह जूट है कर डाज मैं घर पाचा है पेजिली नशा में तूत मेरे कमरे में सो रही थी ओ और बिजली को सामने देखकर तुम अपने होश और हावास खोगा नहीं मैंने उसे होश मेलाने की कोशिश की तुम ने पिलाई जो खुद नहीं पीता वो दूसरों को क्या पिलाएगा चलो मौल लिया अगर बिजली को होश मेलाने के लिए घर के दर्वाज़ और खुड़किया बंद करने की क्या सुरूर है मुझे नहीं मालूम था कि बिजली घर में है और जब तुम्हें यह मालूम हुआ तब मैंने बादल को बुलाने के लिए जैसे दर्वाजा खोला इस सामने खड़ा हुआ पाया यह जूट अशरकार बिजली जुक्ता है बता दे शारे पंचायत को कि कल राट ते रशाथ क् बोलना कल राट बाबुजी मुझे घर ले गए और कहने लगे बिजली हम तुम्हारे काम से बहुत खूशी यह लो दस रुप्या बक्षिश मैरूपे लेके घर जाने लगे तो क्या हुआ तो कहने लगे बिजली तुम्हे रोज चाय पिलाती है आज हम तुम्हें अंग्रे फिर दोतीन ग्लास और पिला दिया जुट है मैं ऐसी कमीनी हरकत पर अब तो फिर क्या हुआ जखड लिया फिर क्या हुआ मुझे कुछ याद ले उचके बाद क्या हुआ मैं बताता हूं जब देर तक बिजली घर नहीं लोटी तो मैं शाप के बंगले पर गया दर्वादा खट-खटाया तोड़ी देर के बास आपने दर्वादा खोला मुझे देखते ही घबरा गए इनके चेरे का रंग उड़ गया और 500 रूपया मुझे देखे कहने लेगे बादल तुम चले जाओ यहां से चले जाओ बादल लेकिन भाईयो मुझे इस वर्शक हुआ तबर दस कोचा चाप को चैन से मार दूं लेकिन नहीं पंचायत हमारी माबाप है आप हमारे माबाप है इसी मिए मैंने सारे गाहों को पुला लिया जोद्री साफ अब कुल सचा पताईए काल राच क्या हुआ था मेरी बिजली के दास वा था बताईए ना हम लोग ने बिजली को इन हमारे मेरी कमीने भाया अपने वरे स्टाथ को सुन लिया है अब आप ऐसे आप निया पी क्या राए है इसने हमारे पस्ते के मूपा चालक लगाई है इस पापी है कि अ पापी है पापी है पापी है उसे अपने हवस का शिकार बनाना चाहा हम देने आशी सजा देंगे जो जिसन्दगी भार जाद रखेगा हम देने बस्ता हम देरी चिंगर देंगे उट्रों के सखे पॉशी बस्ता बस्ता भरा जब देरी चम देने बस्ता लेकिए बस्ता हम देरी बस्ता हमole प्लेования कि अपने जर्म की सजा मिल चुकी हुए इसको छोड़ दो अगर कल चुबे सूरस निकलने के बात उसकाम में नजराएं तो कल का दिन तेरी जिन्दगी का आखली दिन होगा अब आप लोगी जाओ जाए आप लोग ज़िए आप लोग कि अब आप कि अब आप कि अब कि तुम्हें मालूम है बिज़ी कहा रेती है जी वह सामने वाले मकाम में कि कि अब कि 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 अब कि अब कि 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 अब आपके लिने आये? मुझे माफ कर दो, रोहित. मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई. वलती तुम से नहीं वलती तुम मुझसे हुः रश्मी. कुछ ना हो तो अभी मैंने अपने आपको बहूत कुछ समजा. नहीं, रोहित, नहीं, ऐसा मत कहो. तुम नहीं जानते मैं पश्चाताब की याद में कितना जल रही हूं क्यों मैंने डैडी की बातों का विश्वास किया क्यों मैंने मोती बाबु की बातों को सच मान लिया क्यों मैं यह भूल गी कि वो तुम्हें अपने रास्ते से हटाने के लिए ऐसी गंदी चाल भी चल सकते हैं लेकिन लेकिन फैस्ता जल बाज़े का यह फैस्ता सही नहीं है रश्मी मैं महामूली आदमी हो तो मेरी लिए तुम्हारा प्यार ही बहुत कुछ है रोहिद मैं उसी के सहारे सारत जीवन गुजार लोंगी कि अब कि आज़ा तो पूछलो प्लिस को आथ में है ज़मीर है अपड़ी सोच लो कि सूच लिया तो चलो हुआ हुआ है हुआ हुआ है कर दो कर दो मिस्टर मोती लगता है वो लोग यहां पर नहीं आए तो फिर कहां जा सकते हैं आप गबरा यह नहीं मैंने वाइलेस के जरिये तमाम पुलिस चौक की और चेक पॉइंट को इतला कर दिये जहां कहीं भी होंगे हमारी पुलिस ने ढूर निकालेगी चलिए कर दो कर दो कर दो जीवन की हम साधी रस में तोड़ चले हम दोनों तो प्रेमी जुन्या चोड़ चले जीवन की हम साधी रस में तोड़ चले हम दोनों तो प्रेमी दुन्या चोड़ चले जीवन की हम साधी रस में तोड़ चले जीवन की हम साधी रस में तोड़ चले हम दोनों तो प्रेमी दुन्या चोड़ चले जीवन की हम साधी रस में तोड़ चले बाविल की आए मुहे जा जाना कहां है बताओ शहर का ना ले चल जहां तेरे मर्जी ये तेरा है का बर जाना कहां है बताओ शहर का ना ले चल जहां तेरे मर्जी ये तेरा है का मुझे पे है इतना एतवाद मैं इनी दिया है तुमसे ब्याद हम दोना तो ब्रेंगी दुन्या छोड़ चले जीवन की हम साथी रश में तोड़ चले एह क्या सोच रही हो कुछ भी तो नहीं बोलो ना कुछ तो ऐसा नहां तू कभी छोड़ दे मेरा साथ फिर ना कभी गहना दिल तोड़ने वाली बात ऐसा नहां तू कभी छोड़ दे मेरा साथ अरो फिर ना कभी गहना दिल तोड़ने वाली बात अच्छा मैंने विकी थी दिल लगी हम दोनों जो प्रेमी दुनिया छोड़ चले जीवन की हम सालेली रसमे पोड़ चले हम दोनों जो प्रेमी हम दोनों जो प्रेमी क्दो जोनों जो प्रेमी हम दोनों जो प्रेमी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपको कि देख रहे हैं आप बुद्ध बने बैठे हैं लेकिन यह पूछ रहा हूं कि आप लोग हैं कौन और यहां किसली आए हैं हम एक लड़की की तलास है जो घर से भाग निकली है तो फिर आप गलत जबाए हैं यह रेलवे स्टेशन है पुलीस स्टेशन हम वहीं से आ रहे हैं हमाब की जगह मैंने आप लोगों को पहचान है नहीं आप हमें इन कपड़ों में कैसे परचान सकते हैं आप इंस्पेक्टर तीवारी और मुझे इंस्पेक्टर सिना करते हैं आप से वह मैं खुशी देख बहुत खुशी मुझे भी हमारे इस्पेशन मास्टर साहब लड़की ऐसी है जिसे एक दफा देखने के बाद आदमी बहुत मुश्किल से भूल सकता है वो नौजवान है फैशनेबल है और बहुत खुबसूरत है और उसके पास सिर्फ एक हैंडबेग और एक काला ब्रीफ कैस है क्या हो खुछ यह रहा है यह नहीं नहीं ऐसी लड़की तो यह कोई नहीं आए नहीं लेकर इस्पेक्टर सार आपको इतने परिशान है उस लड़की के लिए क्योंकि वो चोरी करके भागी है चोरी जी हाँ उस काले ब्रीफ केस में पांच लाग के हिरे जवारात है पांच लाग चोरी बेनाफुर स्पेकिंग शेशन मास्टर साभ है यह बोल रहा है शेशन मास्टर्स मैं हू सोनिया अ वान मैं ठोला हूं आम सॉरी माद की को मज की दो सकता हूं ठीक है सॉरी व टॉबलिंग यू आओ तीवारी पुलीस के हाथ तो बचके जाएगी कहाँ बाइ बाइ हलो आप अब तक जाक रही है बीम नहीं आपी निक फेवर करेंगे आप यह बोलिया निक पाकेट सिख्रेट पिछवादीजी सिख्रेट जी हाँ कोशिच करता हूं जी अरे आप आप कैसे आगए दर्वाज़ तो बन था जी हाँ लेकिन इसकी एक चावी हमेशा मेरे पास रहती ओ मैं तो घबराई गई थी जी नहीं आप डर गई थी जैसे के एक चोर पुलिस को देखते डर जाता जी डरिया मत सुनिया जी आपने सिग्रेट मंगवाए थे न ये लीजे आप मुझे इस तरह क्यों देख रहें मैं जानती हूं कि आपको मेरा सिग्रेट पिना अच्छा नहीं लग रहा लेकिन क्या करो मजबूर हो आतच्यों पढ़ गई है और चोरी करने की आदत चोरी ची हाँ चोरी करने की आदत कब से पढ़ी आपको ये आप क्या कह रहें स्टेशन मास्टर मैंनी चोरी किया है क्या चोरी किया है ये तो वही दो C.I.D. वाले बता सकते हैं जो आपको तलाश करते हूं इस्टेशन पर आए थे तो वो लोग यहां तक आप पहुचें आपने क्या का उनसे उन्हें तो बात बनाकर बने टाल दिया लेकिन मा जानना चाहता हूं कि असलियत क्या है स्टेशन मास्टर आपने अजनभी लड़की को अपने घर में पना दी है उस पर हैसान किया है क्या आप समझते हैं कि वो आपको दोगा दीगी तो फिर वो लोग कौन थे वो लोग C.I.D. इंस्पेक्टर नहीं वो ही दो गुंडें जो मेरा पीछा कर रहे हैं एक मेरी मा का सोतेला बिठा सिना और दूसरा उसका दोस्त तिवारी अरे हाँ नाम तो यह बताय थो ले लेकिन वो जो आइलिंटरी कार्ड मुझे दिखाया गया अगर फिर भी आपको मेरा अद्वार नहीं है तो लीजे यह खत पढ़ लीजे यह वही खत है जो मेरी माने मुझे पिछले हपते भीजा था स्टेशन मास्टर इस खत को पढ़ने के बाद भी अगर आप मुझे चोर समझते हैं तो बड़े शौक से मुझे पुलिस के हवाले कर दीजी माफ किजी कर सुनिया जी मैंने खामका आप पर शक किया अब आपर आम से सुझाए सुझाए सुब बंभी की गाड़ी छे-पांच किये मापको पांच बज़ उठा तो गुनाइट गुनाइट बाहर तो जोरू की बारिश हो रही है आप जाएंगे कैसे फिकर मत किये चला जाम कोई चाहता वात है तो ले लीजे मुझे बारिश में देखना बहुत अच्छा लगता बारिश बारिश वाड़ी में पांच बारिश में लेखने वाड़ी फिन डारिश कि अवाड़ी कि वाड़ी यह बारिश तो फिर से तेज हो गई पंबाई की बारिश है जाने मन चलो अंदर चले मुझे बारिश में बहुत अच्छा रखता है बीग गए तो बीमार हो जाओगे समझे उने दो ए तुमारी गुदने सा रख के पढ़ा रहूंगा हाटो, हाटो, तुम भीगो मैं जाती हूँ भीगी भीगी रातों में मिठी मिठी बातों में ऐसे बरसा तुमें कैसा लगता है ऐसा लगता है तुम बनके बादर मेरे बदन को भीगो के मुझे छेड़ रहे हो सा लगता है तुम बनके बादर मेरे बदन को भीगो के मुझे छेड़ रहे हो छेड़ रहे हो एंगे एंग एंगे रहे हो लगता है वहो लगता है एंगता है आम्माः खेले होली वे माज़गे मरी चोली हम जोली हम जोली अमल खेले होई वे मक्ज भूरी जोली हम जोली हम जोली पेशारी पेश्रेले में 500 मेले में छचत पेया पेले में कैसा लगता है ऐसा लगता है तुम बनके घटा अपने सजन को भीगो के खेल रही हो ऐसा लगता है तुम बनके बादर मेरे बजन को भीगो के मुझे छेल रहे हो बर्खा से बचालू तुझे सीने से लगालू आचु पालू बर्खा से बचालू तुझे सीने से लगालू आचु पालू दिल ने उगारा देखो रुत का इशारा देखो उप ये नजारा देखो कैसा लगता है कुछ हो जाएगा मस्त पवन के ये धोके सया देख रहे हो देख रहे हो ऐसा लगता है तुम बनके बादर मेरे बदन को भीगो के मुझे छेल रहे हो कर दो कि लगता है क्या हुआ है I आज फिर तुमने चाय में शुगर की जगा नमक डाल दिया ओ नॉ नॉ येश इंसो सॉरी डालिंग इस अल राइट इस अल राइट लगता है मेरे किसमत में चाय की जगा वारे हाथ का बना हुआ सूप की नहीं डिखा तुम्हारा मतलब है मैं चाय भी नहीं बना सकती छीक है कल से रख लू किसी नौकर को बास यह तो मुश्किला बड़े घर की लड़कियों के साथ बात बात में नौकर कताना देती है मैंने कौन से चार्ची नौकर रख लिए डाड़ी के यहां मैंने तो किचन में जहांकी भी नहीं देखा यहां सुवा उर्ती किचन की सूरत देखनी पड़ती है और सहाब बहादोर अप्रिशेट करने की जगा क्रिशास करते रहते है आ गया ना गुस्ता अरे नमक का तो जाना था हम तुझे देखना चाहते हैं कि गुस्ता में कि लगती है हमारी जाना चलो हटो तुम्हें इसके सिवा कुछ सूचता ही नहीं नौ बच चुके हैं ऑफिस नहीं जाना है क्या अजगा ओहो यह घड़ी भी कितना बोर करती है कितनी जल्दी नौ बज़ा देती है ऐसा नहीं हो सकता कि हम शादी शुदा लोगों के लिए ओफिस का ताइम भारा बज़े से होता क्यों उससे अच्छा तो यही होता कि शादी शुदा लोगों को ओफिस जाना ही ना पड़ता उनके बॉस उनकी तंखा घरी बेच देते है यह राइट चलो अब जाओ जल्द जल्द टोल जल्द बोचल ऑम उस्कुराय तो बोट भाट फग्वाट ना थियोंस के जल्द के लेका अजल्द के वास्ते हम गों को ऐसा इसा इसा मोडल मंगा है और दो माई वाइब गड़ता थी हुझ सुछ सब्टी इसक्स अब्स्ट वेल वां सब्से लुद लाइब तो नौक करके आएगा लेकिन तुम सीधा अंदर आजाता है बच सर नो सर तुमका मालूम है कि मिस्स बटरफ्लाई का इंट्वी ले रहा था तुम उंको डिस्टरब क्यों किया सर आप नहीं दुका था कि मिस्स बटरफ्लाई का चेक मना कर फॉरन अंदर लियो ओ मैं और बश्वाद्वर्ण थाष्ट क्या अंदर राज्वर्ण जी स्टर्वेश्यां कि अप्रफ्लाई यह था पांचो का आमने चारी यह था राम। अट्रत्वाट्वर्ण था खाल्वर्ण था राड़्ण था वुर्ण तो चमच भाली एक चमच नमक और दो चमच निट्च चलो, मसाले भी जाल लिए और घी भी अब देखते हूं मेरा हाथ काना खाकर क्या कहते हैं सहबा हदूर अरे, आज इसनी चल्ली कैसे आगए कौन? बुरी निंग, टोकरी, ये टोकरी रख लीजे टोकरी? जी हाँ, भलो की मगर आप है कौन? मेरा नम चेतन कुमार है, आपकी नीचे का फ्लैट मेराता हूं लेकिन आप बोल कहां से रहें? अपने मुह से मगर आपका मुह है कहां? टोकरी के पीछे जी तो टोकरी हताई है ना? ओ, I'm sorry आप ही मिस्स रश्वी है में? जी हाँ आपके लिगा काफी भारी हमार अगदू? जी रख लीजे तांक यू सुबह सुबह आपके कोई रिष्तेदार आगए थी काफी दिर आपका इतिदार करते रहे और बाद में ये टोकरी और ये लेटर छोड़ के चले गए जी हाँ ये बदबु कांसे आ रही? किछन में कुछ पगरा है क्या? अरे हाँ, मेरा बैगन का भरता कहीं जल तो नहीं गया बैगन का भरता? ओ, माँ मैं उन्हें इंप्रेस करने की इतनी कोशिश कर रही थी और सब जलगी खाख हो गया अब क्या होगा? घबराने कोई बात नी आप वो दूसरा पतिला लाइए मैं आपके लिए बनाता हू अच्छा ये सबजियां किसने काटी? मैने वेरी गुड असल चीज जमीन पर और चिलके प्लेट में जी दरसल ये इंडियन कुकिंग जी कितनी की मदद से मैं खाना पकाने की कोशिश कर रही थी गुड कम से कम आप कोशिश तो कर रही थी वरना आज कल की लड़कियां कुकिंग पर कंप ओर लुकिंग पर ज्यादें कैठा यह प्रकरेशन कितने आपनी के लिए दो आपनीं के लिए एक में और में सुर्प्रि लगता है ज़ दता डनियों के लिए काना बंदा आप्ष İ आपको चाहें तो मैं आपको खाना बनाना सखा सब आपकोर्स आम वेरी गुट को वेरी गुट इंडियन कुक अच्छा तो आपका यह मैं देखती हूँ लेजिए यह क्या रश्मे तो आगे रश्मे तुम आगे इंसे मिलो यह मिस्टर चेतन हमारी नीजी वाली फ्लाट में रहते है अच्छा बहुत दिनों से आपका नाम सुन जल गया जल गया जल गया जल गया जल गया तो इसलिए मैं की मदद कर रहा था मैं बहुत बढ़िया खाना बनाता हूं किसी वक्त भी आपको आज्वाना हो तो मुझे नीचे से पुला लीएगा जरूरू ओके बाई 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 इंट्रेस्टिंग आपी है यह यह टोक्री कहां से आई मोटी बाबु ने बेजी है और साथ में एक ख़त भी तो मोटी बाबु बंबई आ गए तुमसे मिलना चाहते है मैं ख़त पड़ चुकी हूँ जा दियो मिलने क्या ज़रूरत है मेरे घाल में तुम्हे जाना चाहिए हो सकता बाबु जी ने कोई पेगाम देजो अगर ऐसी कोई बात होती तो बाबु जी खोद आ सकते थे यह हमें हर्ष क्या पतर चले बात क्या है तुम चलोगे मेरे साथ मैं क्या करूंगा जाकर अकेली तुम्हें कभी नहीं जाओंगे अच्छा तुम कहती हो तो जरूर चलेंगे क्या हुआ वही पुरानी बात है मतलब उन्होंने सूचा था कि शायद प्यार के खेल में हमारा दिल भर गया होगा लेकिन वह भूल दै प्यार ना खेल होता है और ना ही खेलोना जिसी दिल इतनी अस्तानी से भर जाए प्यार 1967 जब खाली तकтовफट यारोऑ और वनमेशा और तक्तानी से वे्यार समय उलस वेडिदे प्रक्रिसे इतने सारे क्राउड में इनी के परसनालिटी मुच है ट्रैक कर रही थी माइं जरोन बिजनस, he is a close chapter आपकोर्स, आपकोर्स आपकोर्स आप लोग आप लोग थेरेवे हैं? हम लोग आप लोग आप लोग महाल होचेल में ओ, wonderful, मैं आप लोग इसे कल जरू मिलने आओंगी कल? लेकिन कल थो हम बैंगलोर जा रहे हैं बैंगलोर? हाँ, मोनिंग फ्लाइब से हाँ, हाँ, साइड कोई बात नहीं फेज जब हम बंबई आएंगे तो तुम्हारी यहाँ ही थेरेगे अपकोर्स, वाइन थी कहना, तब तक तो यह बहुत बड़ी हिरुन बन चुकी होगा थेंक्यू हलो, रुही हाई क्यूज में शॉहाँ बाई बाई बड़ी चालू लड़की है मगर है अच्छी मारूंगी अच्छाई पिंग, चाई पिंग, चाई पिंग जो, बाई एलो, चीतना यह, चीतन यह, लोटव किंग हालो, चीतनाे पिंग अभी लगाटो फ्लीस, होल और वढ़ादी बान्मारी तीसाब मेंसाब का फोन है रुहाँ भूनाने जली जली रुहाँ, आपको पोन हेलो.. क्या.. आज भी गैंसल। काम काम.. तुम्हे मुझसे ज्यादा काम से प्यार है न? चीक है.. तुम काम करो क्या हो रसमी जी.. देखिये न.. चार दिन से पिक्टर का प्रोग्राम मैना रहे और हर रोज लास् मिनिट पे चैंसल कर गयेती कहते हैं ऑफिस में जरूरी काम निकलाया है यह बंबई है रश्मीजी यह काम करते करते मशीन फेल हो सकती है आदमी नहीं उसे हर हालत में चालू रहना पड़ता है चेटन बाबू आप तो घर बैठे भी काम करके अपना वक्त कार सकते हैं लेकिन मैं क्या करूँ दिन भर अकेली घर में बोर होती रखती हूं तनहाई वाकई बहुत बुरी चीज है कभी कभी तुम मैं भी अखेले पन से उकता जाता हूं लेकिन गॉड ब्लेस माइ गर्स यह अपनी तो अपनी कमरे को अच्छी खासे आजगा लडी बना रखा है अजी यह तस्वीर ही तो हमारी पूजी है रश्मी जी पाफ जाबा हमारे लिए नोटों की जगे प्रोनोट छो ले जिसमत से कभी अगर हमारी शादी हुई तो हम अपनी आउलाद के लिए यही तस्व अपनी काफी दिल सतते हैं थैक्यो थैक्यों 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 मैडम बादी यह कि ने लेड़किया महीने में कितना कमारती है इस दिपेंड है हजार बारा सु तो मिली जागे और अबर मॉडल एक्स्टर ओड़नरी हो तो दो तीन अधार रुपे कही नहीं गए अरे हम आ यहीं बाल जाए हमुष सिर्भ आप एकर थिर्णी जैन्टा जितनले मेरा ऐसा कोई रादा नहीं है एजु प्ली आफीजो जी वाजी प्र दिव एक जप्तर किया है करिए कए अगर थैंधिष्ण में यहाँ एलो किसा ड्रीं की जगा रे प्र दिन की तो शाए इसकर आइ वांडर्फुल आपको भी पेंटिंग कर शाओत है यही कॉलिज के दिनों में उर्टी सीधी लखी रखी रखीच लेती तो आप फिर्जे के नहीं शुरू कर देती पेंटिंग से अच्छा वक्त कातने का रंगीन बहना और क्या हो सकता है शायद आप ठीक ही कहते हैं सुवीची हाई हेलो हाँ आपने पेंटिंग शुरू भी कर दी जी हाँ आप ही ने कहा था ना कैसा लगा ना जवाब जोशेली मौजो और पथरी ली चक्तानों का टक्राव इससे ज्यादा खूबसरत तो कैन्वस पर दिखाए नहीं जासे थैंक्यू यह खूबसरत ख्याल आपके दिमाग में आया कैसे यह ख्याल नहीं हकीकत है चेतन बाबू यह तस्वीर मेरी जंदगी की तरह है वो कैसे इन चक्तानों की तरह मेरे रास्ते में भी बहुत से रुकावटें आई मगर उनसे चक्राने के बाद भी मैंने अपना रास्ता धुन दिया बहुत अच्छे आप समझाए यह तस्वीर इतनी रियलिस्तिक क्यों बन रही है अभी तो यह दूरी है चेतन बाबू तो पूरी कब तक हो जाएगी तोशिश करूँगी कि रोहत के बर्ते तक पूरी कर लो हां मतलब यह कि रोहत बाबू के लिए बर्चने प्रसंत तयार हो रहा है जाले अलो रोहत बाबू जब घुखे क्या बनाया है अरे कि तस्वीर तुमने बनाई है कैसी है इस तस्वीर से लगता है शांत लेहरों में आने वाले तुपान कसंदेशा बहुत खुबसुरत है है ना रोइद बाबू आपकी पत्नी खुफसुरत इनके कला खुफसुरत इनके विचार खुफसुरत फैंटास्टिक आप बहुत ही कुछ नहीं है अच्छाश्मी जी मैं जाता हूं जब यह पेंटिंग कंप्लीट हो जाए तो मुझे दरू बताईएगा अच्छा बाइगा सब्सक्राइब निया आता इन महाशाय को दिर्चस्प कहूं या पागल अरे यह तो बड़ा काम का आदम है जानते हो उसे बड़ी अच्छी सलाह दिया आच्छा हजरा आभी सुने कह रहा था कि अगर मैं चाहूं तो एक टॉप मॉडल बन सकती हूं मॉडल हां मैं तो सीरिसली सोच रही हूं कि मैं मॉडलिंग शुरू कर दो यह तो अचानक मॉडल बने क्या सूच गई क्यों इसमें हर्च ही क्या है सारा दिन घर में बेका बैशी रहती हुए इस पहाने वक्त पक अपचाएगा और थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा इंकम भी अब तक हम दोनों सब्सक्राइब होते हैं जब सी शादी हुई है बात बात पर मन को मारना पड़ता है चोटी चोटी चीजों के लिए भी तरसा पड़ता है मैं तो तंग आ चुकी हूं जिंदगी से मैं अपनी मजबूरियों का अच्छी तरह समझता हूं उन्ही को हाल करन अच्छी मेरी मजबूर्यों का अले कि तुमें नमाश में रखा भूँ क्योद में क्या वर अवार अब तबित ठीक है तबित को क्या हमार अब व्याद को आने कि अई प्रेव क्या है बोलूगी नहीं मुझसे बोलने के लिए कुछ है भी तुन नहीं है मैं जानता हूं तुमसे बहुत नाराज हो मैं क्यों नाराज होने लगी इतना हक है क्या मुझे तूमें है रश में मैं हूँ जो तुमें खुछ नहीं सकते थे उसमें तो कोई कमिने की मैं इसलिए तूमें मॉडलिंग से रोपना चाहा क्योंकि जिस महाल जिस समाज में पैदा हुआ हूं बड़ा वह हूं वहां है और कुछ कहने की ज़रूरत नहीं तुम चाहो तो इस घर के अंदर भी लखी थी तो में जिन्दगी बार उसके बाहर का दम है रश्वी ऐसा मत को हो मैं पहले बाद शर्मिंदा हूं शहार मत किरा हूं यहां बेटा हुआ और देखो हो भूल मेरी थी हमें तो वाकिए क्म की जरूरत है और वैसे देखा जाये आज़कर अच्छक घरों की मोड्लिण करती ही तुम मोड्लिण कर सकती है यह TOP दिल से कह रही हो हां मैं अब दिल से कह रहा हूं सच और ऐख यह रोलेट श्रेवे, रेकुछ और में एक इसके सकेचिट बनादेगा कीज़ुए यह बंबैपादी से चीज़ुए अलो आपने पैसाना नियुए आप मिस्रुई रक्षणी क्लासमेट यह पर्सिंट आप यह करेक्ट आप यह करने चलिए आंदर आई नपलीज कम चलिए यह मगर रोहिद बाबु आप यहां कैसे आप यहां कैसे आद बंबै घुमने था पर नौकरी करनी पड़ी नौकरी मगर रश्मी ने आपको नौकरी की इजादत कैसे दे दी वह तो बहुत अमीर बाप की बेटी है करेक्ट अमीर बाप की बेटी जरूर है लेकिन पत्नी नहीं है आप यह कैसे मुझे मिल्च पुरी ने इंट्यूव के लिए ब्लाया है लेकिन आप तो फिल्मों में हिरोन बनना चाहती थी यहां कुशिश तो की थी मगर बनना सकी मुझे जरू कर दो अपने बिल्कुल सई सोचा यहां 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 कि दो भॉस कि यहां रामसिक प्रेस कि तिकेट यह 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 व्लो बंबेचित यह यह रहां भुषव पॉन जाएंग कल वो डिसाइन पांच जाएंगे, not to worry, sir, yes. औरे, आपका इंट बहुत जल्दी खातम हो गया? यह बहुत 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 जाएगा? यह जाएगा. दगता है, काम हो जाएगा? ज़रूर हो जाएगा. नॉटी. अच्छा, मैं फिन दो. यह जाएगा, जाएगा. बहुत बहुत. यह जाएगा. यह सर्व, शर्मी. हाए, रुहत! छाएगा उलर्टी? हाए, रंग रूप चली आती मॉडलिंगी. बुली तोनी ती, जर्शिर जोके? हाह, हाह, हाह. तुम जनता हुसा है? सुर्णी हुआ ठाजिख के निए। क्या है? यह जो, पसंदी है? फबसोरा चीज किसको पसंद नहीं आती सर्थ तट्स राइट राइट इसको फॉरन हमारा कंपनी के लिए भुक दो नैसल पारिशित के लिखो कि लिखो कि हमारा फ्यूचर केमपें में सिरफ यही मॉडल मांगता है कि अगरी लड़की एक्स्क्लूसिवली सर्फ हमारा कंपनी के लिए काम करना सकता ताम कुछ मी देगा कुछ मी देगा तुम देखना I will make her something I will make her something कि अरे रोहित आर्स वाफित बिसमें जल्दी कैसे आ गए अजीब बात है जब देर से आते थे तो शिकायत होती थी आ जल्दी आया हूं सवाल पूछे जा रहे हैं एक सवाल मैं भी पूछू तुम इतनी देर से क्यों आयो क्या बताऊं रोहित यह यह शॉपिंग का चक्कर बड़ा टेरा होता है बिल्कुल रोहित बाबू वैसे तो यह बात हर और पर लागू होती है अब जगह हर दफ्तर में आज के लिए चर्चा हो रही और लोग तीन की तस्वीर देखकर पागल हो रही है उस समय समय की बात रोहित बाबू कल तक रश्मी जी घर में अकेली बैठी बैठी बोर होती रहती थी और आज आज आपकी मेरबानी से हम बोर होती रहते अगर ऐस आज लोग पिक्चर देखने जाने वाले थी आइम सॉरी ये बात मुझे यादी नहीं रही कोई बात नहीं डर्लिंग वैसे भी हास फुल था टिकेट नहीं मिले चलो यह अच्छा ही हुआ था बहुत अब कर लिए अच्छा यह पाकेट नहीं अच्छा लगता एक दिन में में पूरे महिने बर्के शॉपिंग कर ली नहीं नहीं यह तो सिर्फ एक दिन की शॉपिंग है और बो भी कंपनी के अकांट पर मतलब मैं समझाता हू रोग बागू कुछी तुनों में यह बहुत बड़ा फैशन शो और प्यूटी कांटेस्ट होने वाला है उसमें कितना मज़ाएगा हम सारी दुनिया की फैर करेंगे हम तुम और मैं तुम क्या समझते हूं मैं तुम्हें चोड़कर अकेली सरी जाओंगी कभी नहीं कभी नहीं कब है वो शो अगले महने की छे तारिक को करेंगे हम तुम तुम चे वो अगले में तुम और फ्यूटी को कर दो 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 क्यों थैंक को दो thank you thank you very much thank you very very much अब आपके सामने पेशे खिशन खिव्मत है अच के प्रोगराम का सबसे खुबसूरत आइंटम जिसका आप लोग बड़ी बेचैनी से इंजदार कर रहे हैं यानि जजों का फैसला जिसे खुद मिस्टर एम एम पुरी पेश करेंगे मिस्टर एम एम पुरी लेडी एंड जेंटलमन आज आपने इंडिया का टॉप मोस्ट डूटी और टॉप मोस्ट मॉडल्स को हमारा स्टेच पर देखा है अब हमया के सामने पेश करता है अब आप एम इस करता है फैसेन कम बिवुटी कंटेस्ट का विनर आप्टार कि अप्टार से के अचए अचाहिए ने love पार पंड्ड गेलो खंड पर लोग थैंड रूप मिस्ट पलवी प्रूं देलिए । And now, Ladies and Gentlemen I present to you the fashion queen of 1974 Miss Rashmi from Bombay कि औरै क्रें हो एंग स्क्राइबा ... जा प्रिम थेखिप भाटिय कर स्क्राइजमें तंक रहती है मैं स्क्राइब आई ग्राइबा का रहती। काई... सबड़ा है तर को रहती। जा तर गर रहती। पोकर प्रपित मुर्थ बेनी चाहिए और परेन के अधेह बाफने कामियाभी मुभारख रहाँ है कराफ अगर आप ये मुभारकबादी रश्मी को पासन पने देते जाए हाँ यह पती है ना? मैं संजी था वो ने एक हैं लेकिन भूल लेगी थी कि कभी कभी इंसान की अचानक कामयाबी उसे अपनों से दूर और परायों के करीब कर देती है यह प्ली प्ली स्टॉप इप इप सॉरी गोहेट लोग यह यह जञा यह कि अधर से तों मुझ्से मिले बना केवरश एवलु वोलोगण सॉरी उन सॉरी लेली और अटनाा तुम इत्ली बिजी भी इंस्ट्रमाइ करनाचा था तुम मिस्ट सोरी नरीच कि अच्छी से मिलने के लिए सारा शेहर बेताथ था जब होई मेरी बावों में है तो मुझे लोग की परवा नहीं तुम सच मुछ खुश हो ना रोहिद है राश्मी मैं बहुत खुश हूं बहुत बहुत मुबालत है तेंक यू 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 फंटास्टिक आज मैं इतनी खुश लाओ अरिया दौश्मीड आफ मोचाने घुटर नाव तुनिया मर विस्टें मुझे अर्च मुझे एव सावा में ओड रही हू। याह! प्रश्मे वैं क्योब राद सब्सक्राइब एपैस अचारण एक जीव से लगए यह जीव सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लेकर आता हूं तो आपकी पतनी मादने वाली है लख ले मुबारक हो मुबारक हो मुझे चेतल आप मेरे साथ चलिए मैं आपको दवा दे रहता हूं मुझको लख सब्सक्राइब कर दो सदो्सक्राइब कर लीए इतने अख्या सथ नेना कि अर्योगी कर दिए अज़ तो अपकर रखलाब यूण हुआ है ऐख शोगने क्या सोच लिए ऊहरत की जिन्दगी में बौद सबसी ज्यादा खुशेका होता है जिसने से यह मानूं हो कि को माम बेद्ध रहे खरेक्ट लेकिन लेकिन क्या है लेकिन मेरी जिन्दगी मेरी जिन आया भी तो किस वात है एक तरफ किसमत ने तरगी की राही खोल दी और दूसरी तरफ उन रहों पर चलने से पहले मेरे पाउ में बेडिया डालती है रश्मी बच्चा बेडी में होता वो तो फूर होता है जिसे देखे माबब आपने पूरे दुख बूल जाते हैं लेकिन इंसान को जिन्दगी में इतना बड़ा चांस भी तो बारवा नहीं मिलता रुखे चांस तुम जिन्ता क्यों करती हो अगर बगवान ने चाह तो हम तुमें पूरी दुनिया की सायर कराएंगे यिस बच्चा अपनी किस्मत एकर ही नहीं आता बलके माबाइक और आप आप किसमत वी चंक रभात की नहीं to तुम क्यां चाहती हो और है क्या ऐसा नहीं हो सकता कि इस पार यह प्रचा लागने पाप है बहुत बड़ा पाप और मैं तुमें यह पाप महीं करने दूगा अगर अगर कुछ नहीं बुरी बाते भूल जाओ अच्छी बाते सोचो अच्छी अच्छी सपने आएंगे करक्ट ओष यह अदे पाव बेंसाओं निचि अप्र टिलिफून है मेरा फोर जो अजय कर आपट टाल जाया कर दो टुमें पाल कर दो दोा होता है क्या हुआ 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 हा मैं पाल यह तहन इड़े थिश भाई हुआ है आड़े बहुत चोड़ लग गई यहाँ बैची आप दर आराम कीजिए मैं रोज बाबू के इंपाउं करता हूं उनसे कुछ मत कहिए वो खालाखा पारिशान होंगे अच्छा रोज बाबू बुजरा बाहर गई है आने पर फोन करवाता हूं हाँ, okay जेतन जी जी हो अच्छान जीए प्लीज बहुत तरग हो रहाँ आप खब रही नी मैंने केक्से लगवाता हूं अलो बासे जिन थैंक्यू मैंने से मिलना आई हूं आप मुझसे कुछ नाराज है जो उस दिन पार्टी में मैंने आपसे नश्र में कुछ उल्टी सीधी बाते कहे दी आपने बुरा तो नहीं माना मैं गिरूए औरतों की बातों का बुरा नहीं मानता रोहिद बाबू जिन्दगी में उठने के लिए कभी-कभी औरतों गिरना भी पड़ता है अगर आप आज तक यह बात नहीं समझ सके तो रश्मी बहुत जल्द आपको समझा देगी शट आप रश्मी और तुम्हें बहुत फर्क है यह फर्क तब तक था जब तक वह फैशन कुई नहीं बनी थी लेकिन आज आज क्या आज हम दोनों में सिर्फ डिगरी का फर्क है तुम कहना क्या चाहती हो यही कि रश्मी की मांग मुझसे ज़्यादा है क्योंकि मुझसे ज़्यादा खुबसूरत है और रोही दाबू उसी खुबसूरती को बनाए रखने के लिए आज वो डॉक्टर बासू के क्लीनिक में भी गई थी भी वाय रश्मी वाय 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 जनम दिन मुबार्क क्या बात है तुम कुछ माफ करना मैं तुम्हारे जनम दिन के लिए कोई खासन से साम नहीं कर सकी मेरी तब्या ठीक नहीं है जानता हूं डॉक्टर वास उसे मिलकर आ रहा हूं वाय तुम्हें पता चल गया है कि मेरी जिंदगी में कितना बड़ा तुफान आ गया है यह तुफान आया नहीं लाया गया मुझे गलत माफन जो रुए मेरा विश्वास करो तुम्हारा यह रूप देखने के बाद भी तुम पर विश्वास करो अज़ां वाय। आगलने नहीं थूम्हारा ख्याल है कि मैंने यह जान गड़ा तुम्हें अपने करेयर के लिए मैंने बच्चे की जान ली है नहीं रोहित नहीं तुम्हें पचास ऍजार उपके लिए उपने सबसे कीम्ती पूंजी को गृओन करते या नहीं, रोहिद, नहीं! और पतली माँ बन्हों को आपना सुभागयों समझती है लिकर तुम तुम एक ऐसी औरत हो जिसने बगवान के दियर सुभागयों को भी कलंग में बदल दिया नहीं, ऐसा मत कहूँ, ऐसा मत कहूँ जोर दो मुझे! तुमने बाप किया, मेरे साथ विश्वास कहा दिया मुझे तुमसे तो क्या तुमारे साइसे भी नफरत है नहीं, रोहिद, रोहिद, मत जाओ मेझे, मत जाओ, रोहिद मत जाओ दो पोहिद, रोहिद, रोहिद, उखुमसे नफरत Дग झाल झाल कि अच्छी आशान जो कुछ भी वा मैं उसके लिए मारती चाहता हूं नगुस्रे में ना जाने तुम्हें क्या कुछ क्या बैठा मैं रश्मी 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 रश्म कि रोहित सहाब जनम दिन मुबारक हो कौन जानता था कि आज आपको प्रेजंट देने के लिए जिस तुफान की तस्वीर मैंने बनाई थी वो तुफान सच मुछ मेरी खामुछ जिंदगी में खलबली मचा देगा प्यार की जिस डूर के सहारे मैंने आकाश की उन्चाईयों पर उदना चाहा था नीचे करने के बाद मालू हुआ कि वो डूर कितनी कच्छी थी मैं जा रही हूं रश्मी हालो रोहित बाबु मैं कम से आपका इंज़ार कर रहा था वेरी हैपी बर्दे टु यू क्या बात है आप कुछ परिशान नदर आ रहे हैं रश्मी जी कहा है चली गए घर चोड़ का क्या कह रहे हैं आप मगर हुआ क्या था ते मस्पी सम्थिंग आपने कुछ कहा था हां मैं कहने पर मजबूर हो गया था उसने मेरे बच्चों का अपने कर गया था कर दिया क्या नए रोहत पाबो आपको बहुत बड़ी खलत फेमी हुई एक्सिडेंट एक्सिडेंट जिया वो मेरी आखों के सामने सेलियों से नीचे गिर गए थे मैं खुद उनको डॉक्टर के पास ले गया था बस घलती हो ही कि मैं आपको फोन पर बता नी सका यह तुम के तुमुद बहुत है कि रिज्टर मैं सच कह रहां हूं मैं इन फोन पर आप से जूट कहा था कि रश्मी जी घर्बे नहीं लेकिन क्यों नहीं चाहते थे यह ख़ब सुनकर आप परेशान हूं अच्ब पार्शमी से ह एक मिनिट बात कर नहीं हुआ है अबमगे मेरे साथ ने खड़ी है लेकिन वापसे बात नहीं करना चाहती है प्लीज उन्हें पुला थीजे जब आपसे बात ही नहीं करना चाहती है तो मैं क्या कर सेथा और मुर्जे अमीधा आयंदा उसे कभी फोन करने की तकलीफ नहीं करेंगे अंडर्स्टेंग गुडबाइ है लू बात नहीं कि उसना है रोई पाबू आप बसने ली जाकर मिल लीजे मैं समझतों सब ठीक हो जाएगा अधिया आप जाम मेम साथ को खबर करतो हुआ है तो कोई है नहीं सरकार करते कोई नहीं कोई नहीं कहां गए सब लोग यह अच्छी नहीं थी इसलिए करें मालिक और मोर्ती बाब उनको लेकर कहीं बाहर गए कब कब तक लोटेंगे यह तो बता कि गयने सरकार अच्छा वाइंग उनसे कहना चाहना सरकार कुछ नहीं है अच्छा नमस्किए क्या हुआ भांजे वोलक मिले मैं वोलक बाहर से देखे हैं कितने दिन के लिए बता कि लिए ओ अरे हां भांजे तुमारे नाम एक रेजिस्ट्री आई है कि अच्छा आई है कि अच्छा इसमें क्या है बांजे वकील का नोटिस है तिवान साथ तलाक के लिए कोट में जा रहे हैं तलाक यह तुम क्या कह रहे हो भांजे नोटिस में तुझे लिखा है इन्होंने तो गाही का परबर्द बना दिया चीज़ी दिवान साथे मुझे यह उमी नहीं नहीं जरूर कोई गलत फैमी होई है तुमसे एक बाद जाके मिल के लिए लेते होगा है इसे शोचना क्या है अपनी है कुछ ने कुछ करेंगे ही जैसे आपके वाज़िवां है सक्षेना साब मेरे भांजे के लिए आपको कुछ ना कुछ करना ही होगा मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा लेकिन जोहिट तुम में इस वक बहुत बड़ी कलिए ती कि अच्छी खासी नौपनी कुछ रांगर चलेगा उस वक जॉइन करते तो को एक लास्टेशन में जाट है लिए सब क्या कोई स्टेशन खाली इए क्षाली होगा दो को बी या सी क्लास्टेशन मुझे कोई अतराज नहीं सार कोई भी अच्छ चलेगा अच्छ देखो दीनापुर स्टेशन पर क्या सम की जगा करोगा मुझे मन्जूर है सार बई सोच चोटा सा स्टेशन है वहाँ शहरवारी कोई बात नहीं चारों तरफ पहाल जंगल है और बाउम में भी मुश्किल से कुछ सो देल सो आदमी रहते हों सार मुझे ऐसी जगा चाहिए तो ठीक है तुम तैयारी करो बागी मैं सब इन्जाम किये देता हूं सार बावारी करो चाहिए तो बावारी करो अबड़ा है सब्सक्सक्राइब MS पर यहां आया था तिवान सर्तारी लाव शायर तुम जानते होगे तुमारी उधर कही है उनकी बहुत बड़ी थिंबर एस्टेट है जैसर उनका नाम सुना है लेकिन कभी मौका मिला तुम इलवा दूगा बहुत अच्छे आदमी है शिकार के वह भी बहुत शोकी ना और मैं नहीं उनके दामाद और बीटी भी साथ है हुआए खूए खूए खूएए कर दो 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 कर आप रश्मी मैं तुम्हें लेने आया हूँ लेकिन आप तो मुझसे नफरत करते हैं मुझे मात करता हूँ भूल जाओ पुरानी बाते हैं बातें भूलने के लिए नहीं होती ही रोहत बाबू और फिर वो बातें जो जन्दगी का रुख बदल दे कोई भूल भी कैसे सकता है मैं मैं जानता तो मुझसे बहुत नाराज हूँ रश्मी कलत फैमें और जखड़े के इस पाती पतली में नहीं होते हैं जो साथ बोज बन जाए उसी छोड़ देना ही अच्छा होता है नहीं रश्मी ऐसा मत को मेरी पूल की मुझे काफी सजा मिल चुकी है और चालती हो मैंने वो शहरी छोड़ दिया जिसकी रंगेनिया हम तोनों के बीच में दिवार बनके खड़ी हो गई थे जिए तुम अंदर जओ तुम नहीं जिरत कैसे की कि अपने पत्नी को लेने आया कौं पत्नी कैसी पत्नी अब रश्मी के साथ तुमारा कोई रिष्टा नहीं जिंदगी के रिष्टह इसने असानी से नहीं तूरते बाबुजी मेरी भूल कि आप जो चाहे मुझे सजा तुम नहीं जानते वो खुद तुम से अलग होना चाहती है क्या कह रहा है जो कुछ मैं कह रहा हूं उसका सुभू तुम्हें हफ्ते के अंदर-अंदर मिल जाएगा वो भी हाइकोड नहीं मैं आपको सामने हाथ जोडता हूं एक मौका सिर्फ एक मौका और दीजिए मैं जाए तुमारे पास दौलतव जीज भी मोथी इसे भाहन निकाल दो जी बाभा जी जोरा तुमने वाभा मुझी क्या गाहा है वह कि में रश्मी को लिए बगार नहीं जाँगा नहीं जाँगा तुम अने आज सदुगता परभी होता है तुम आपको पेज कर भी दोर्ड नहीं कर सकते हैं भरीबी घर दोग हम पर तुम दे भी क्या स्कति हो तुम्हारे पास है हम थाःतिات क्या क्या है पीवी को लेनी आ। मृति बाबो आप ऐस बूचमי को लिया मृगर्न नहीं चाँगा नहीं जाओने, महादर, जाओना। पादर, क्ये हाद है? पार फुर्दार, इसकी जबान इतनी जलदी बूल दै क्या। अंटर की जबान मैं भी जानता हूं, मोती बाबू अगर आज मेरे और रस्मी के दर्मान आए तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ूगा कमीने जनीन सभारी गहाँ हौhos हां खुट खुटे आजप调 मेर्स के दाग करुबहुआ है उस दिन तुने मुझ पर जूथा एकिक पर शूप प्लीज मुझे महाँ कर दो अरे दिल तुचाहता है कि तेरे टुक्डेक टुक्डेक करके खुटों के सामने दालनों लेकिन कुट्टे भी तुझे मूह लगाने से इंकार करतें के तुम लोग दर्श्मी को पेशना चाहते हो ना कौना चाहिए ना तुम्हे टुम करो तुम है तौनात तौनात कर दूलो इसे तो चुरी मेर वेट, इसे तो चुरी मेर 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 कर दो तरह जो कि अगए अगर जो कि अगर आप जोड़ा जो अगर श्रॉट मिस्टर सिना आप मिस तोनिया को कैसे जानते थे वो मेरी सोटेली बैल थी तो ऐसी कौन सी बात ही जिसने आपको मिस तोनिया का पीछा करने पर मजबूर किया वाकिन साब वह हमारे खांदानी हीरे जवारत चोरी करके भाग गई थी यौर अनर प्लीज नोट इस पॉइंट हां तो मिस्टर सिना जब आप दीनापूर स्टेशन पहुंचे वहां क्या हुआ हम सिधा मुल्जिम के पास गए और सोनिया के बारे में पूचा है उन्होंने हमसे साफ इंकार कर दिया कि उन्हें सोनिया को देखा ही नहीं फिर लेकिन उनकी बातों से और गबराग सामें यह मैसुस हुआ कि वह हमसे कुछ जूट बोल रहे हैं उसके बाद हम सिधा उनके घर गए वहां जाके अपने क्या देगा सोनिय कि लाश मिस्टर सिना और मिस्टर तिवारी चौदा तारी की रात को पुलिस स्टेशन में आए और रिपोर्ट की कि इनकी बहन मिस्स सोनिया का खून हो गया है और उसकी लाश स्टेशन मास्टर रोहित कुमार सक्सेना के क्वाटर में पड़ी हुई है मैं जब इने लेकर पुरा यकीने का खून इसी ने किया है यह जूठ वहनर मैंने मिस्टर बचाने के लिए उनकी अपने सेफ में रख दी लेकिन क्या मैं पूछ सकता हूं कि उसके बाद उन्हें अपने घर लेजाने की क्या जरूरत थी इसलिए कि इतने चोटे से स्टेशन पर रात के वक्त लड़की करेने का इंतजाम नहीं था तो आप उन्हें अपने आफिस में थैरा सकते थे आफिस एक सरकारी जगा है वकील साथ इसलिए ठीक नहीं समझा और इसके इलावा मुझे डर था कि लोग उल्टी सीधी बाते ना करें और घर में थैराना आपने मुनासिब समझा जहां आपके सिवा दूसरा कोई नहीं रहता वो मैंने बुलिए जवाब दीजिए आपके पास इसका कोई जवाब नहीं क्योंकि मिस्तोनिया को जान बूच कर आपने अपने घर में पना दी ताकि मौका पाते ही आप उन्हें अपने रास्ते से हदा सके और उनके जेवरात पर दोस्त मेरे मुखिल से वह बात कहले वाना चाहते हैं जिसका सचाई से कोई वास्ता नहीं वास्ता हाई और विश्टेशन के लाइंसमें मक्षन सिंग के बयान के मुताविक मुल्जिम ड्यूटी का इतना पावंध था कि एक बार स्टेशन आने के बार वह वापस घर नहीं लेकिन उस राग मुल्जिम दो बार घर गया कि पाहली बार सोनिया को घर चोड़ने के लिए ओर दूसरी बार उसका खूंध करने के लिये नहीं नहीं गया सिखर्यात के लिए फ्षी ighर्च ग्वेस्टि लेकिन तेने के लिए आप किसी अब मैं इस केस के तीसरे पहलू पर रोशनी डालना चाहूंगा यौर अनर मुल्जिम रोईत कुमार सक्सेना बुन्यादी तोर पर एक लालची और दौलक का भूखा इंसार है और इसका सबूत है मुल्जिम के ससूत दिवान साथ का बयान जिसके मुताबिक मुल्जिम ने द करने शुरू कर दिये तंग आकर उबेचारी अपने बाप के घर लोटाई लेकिन जब मुल्जिम से उसने सुटकार पाने के लिए तलाक लेना चाहा तो मुल्जिम ने दिवान साहब से पांच लाख रुपया मागा दिवान साहब ने उसकी मांग पूरी करने से इंकार कर दिया तब मुल्जिम बिना गया और मौके की ताक मेरा और वो मौका उसे दिया मिस सोनिया ने खुद अपनी जान से हाथ दोकर लेहाजा मैं अदालत से दरफास करूंगा कि इंडियन पीनल कोट की दफा 302 के तहित मुल्जिम रोहित कुमार सकसेना को मिस सोनिया तक खुन क करने के जर्म में मौत के सजा दी जाए है कि एसलिए और उनर मिस्टर बख्शी यू कन स्टाइट यूर अर्गुमेंट थैंक यूर उनर मेरे काविल दोस्त मेरे मौकल पर एक ऐसे खुन का इजाम लगा रहे हैं जिसका चश्म दीजगा कोई नहीं है अदालत के सामने जित मेरे काविल दोस्त ने ना सिर्व रोहिद जैसे पढ़े लिखे जिम्मेदार सरकारी नौकर पढ़े जाम लगाया है बलके उसके चाल चैनल पर उंगली भी उठाई है अब सवार ये पैदा होता है कि मिस्टोनिया का खुन किस ने किया क्यों किया तो साफ जाहिर है यूर अब मैं अदालत के सामने एक ऐसा गवाब पेश करने की इजाज़त चाहता हूं जिसका इस मुखदमे से खास तालुक है इजाज़त है आप गवाब पेश कर सब्ते हैं लश्मी लश्मी नश्मी थाज़त है सब्सक्राइग को मैं तालाख नहीं चाहती है बलके मेरे डैडी और जीजजी मुझे तालाख दिलाना चाहती है यह पॉइंट नोट किया जाए मिसल सक्सेना जब आप अपने पते को नहीं छोड़ना चाहती थी और वह आपको लेने आये तो आप उनके साथ क्यों नहीं गई क्योंकि उस वक तक मैं भी उन्हें गलत समझती थी लेकिन बाद में मुझे एहसास हुआ कि कौन सा ऐसा घर है जहां पती पत्नी में गलत फैमिया नहीं होती जग्रे नहीं होती यहीं सोचकर आप को मैंने किसी से कुछ कह बगएर घर से लिख ली और सीधी दीना पूर पहुं तो नहीं होती नहीं होती कर दो सब्से ज्यां बाता कर दो कर दो कर दो कर दो मेरी जबान को जैसे ताला लगतिया मैं इस बाद का जिकर किसी से न कर सकी लेकिन जब मैंने अख़वार में पढ़ा कि उस लड़की के खून के अलजाम मेरे पती पर मुकदमा चला जा रहा है तो मैं यहां आप अगर नहीं रह सकी जच सहाब मैं अपने सुहा के सौगन खाकर कहती हूं यह खून मेरे पती ने नहीं किया वो बिल्कुल ने दोश है मिस्स सकसेना क्या आप उन दोनों को देख कर उने पहचान सकती है जी हां अगर वो मेरे सामने आ जाए तो जरूर पहचान लोगी तो गार से देख कर बताइए कि वो दोनों यह हैं हाँ यही है यही है वो लोग जिनों नहीं उस लेटी का खून किया था इंदोनों का आदालत से भागना है इस बात का सबूत है के मिस्टोनिया का खून मिस्टर लोहित नहीं बलके इन दोनों ने किया कि वाड़ी और सिना के आजादे से भागने की कोशिश से ऐसा लगता है कि मिस्टोनिया के खून में इन दोनों का हाथ है लिएजा आदालत हुक्म देती है इन दोनों के खिलाब पानूनी कारवाई की जाए पानूना के बियान और पोस्ट मार्डें की रिपोर्ट से ये थाब़त होता है कि मिस्टोनिया की माथ गला घून देने से हुई फिंगर प्रेंट एक्सपर्ट की रिपोर्ट के मताबिक मिर्सोनिया की गर्दन पर उंबलियों के जो निशान मिले हैं वो मुर्जिम रोहत कमार सक्साना की उंबलियों के नहीं लहाजा अदालत रोहित खुमार सक्षाना को मिस्टोनिय के खून के इल्जाम से बाइजद बरी करती है लोहित? रोहित? उज्चे माज़ कर दूँगा रोहित? तो ए प्याओंनी तुम्या चोड़चिवे जीवन चीख साली गजी कोड़चिवे हम दो लख चॉबधिन कुरने कुरने की कुरने की क्य लाद की की